आज हम लोग जानेंगे कुछ फलों के कटिंग के बारे में। कभी-कभी क्या होता है, मतलब कि कुछ-कुछ फल ऐसे रहते हैं कि उनको सिर्फ काटने के चक्कर में या फिर उनको निकालने के चक्कर में हम लोग खाते ही नहीं, मतलब कि बहुत बोरिंग लगता है। जैसे अनार है, ये अनार को मतलब कि खाने के लिए एक तो अच्छा ही लगता है, लेकिन क्या होता है निकालने के लिए इतना बोरिंग लगता है कि हम लोग इसे खाते ही नहीं। और दूसरा है सीताफल। सीताफल भी एक ऐसा फल है जिसे थोड़ा खाने के लिए भी तरस आती है, बट निकालने के लिए उससे भी ज़्यादा थोड़ा आलस आता है। तो आज मैं इन दोनों की प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाली हूँ। मैं इन दोनों जो फल है ना उन्हें बहुत ही आसानी से निकालने वाली हूँ, मतलब कि उनके जो अंदर का बी है उन्हें निकालने वाली हूँ। चलिए जानते हैं कैसे निकालते हैं फलों को कटिंग करने के लिए। ये मैं कुछ फल ली हूँ, हम लोग लिए हैं अनार और सीताफल। आप चाहे तो कोई भी फल ले सकते हैं, लेकिन आज हम लोग सिर्फ अनार और सीताफल को कैसे कट करते हैं या फिर अनार की कैसे बीज बोल सकते हैं या फिर दाने कैसे निकालते हैं वो जानेंगे। सबसे पहले हम लोग जानेंगे अनार के बारे में। अनार को क्या करें, जो सामने का पोर्शन रहता है ना उसे कट कर ले और पीछे का जो पोर्शन रहता है ना उसे कट कर ले। देखिए इस तरह से, इस तरह से कट करने से क्या होती है, मतलब कि बहुत सारी चीज़ें, मतलब कि वो जो अनार के दाने हैं ना उनका जो बीज का पोर्शन है ना वो खुल जाता है। और क्या करें, जो बीच बीच में दाने रहती है, मतलब कि रेशा रहती है एक अनार के अंदर में, देखिए एक वाइट कलर की रेशा रहती है, तो वो रेशा को क्या करें कट कर ले, जितने भी रेशा है उसे कट कर ली। या फिर ये देखिए इस तरह से जो सामने का पोर्शन और पीछे का पोर्शन लेके बीच से थोड़े थोड़े कट करिए, बहुत ज़्यादा नहीं। और उसके बाद में ये देखिए इस तरह से दाने को निकालें। इस तरह से कट करने से बहुत ही आसानी तर, आसानी से ये जो दाने हैं ना वो निकल जाती है। या फिर आप जो रेशा को कट करोगे ना, बीच में एक रेशा रहती है। देखिए आप कभी भी अनार खाते हैं, अनार निकालते वक्त एक रेशा रहती है बीच बीच में, तो वो रेशा को हल्का हल्का कट कर ले तो क्या होता है, वो रेशा क्या होती है पकड़ के रखती है, अनार के जो दाने हैं ना उनको पकड़ के रखती है। अगर आप उन्हें कट कर लोगे तो ये बहुत ही आसानी तर, आसानी से मतलब कि ये जो दाने हैं वो निकल जाती है। ये देखिए इस तरह से आप दाने को निकाल लें, बहुत ही आसानी से निकल जाती है ये दाने और आप इस दाने को खा सकते हैं। ये देखिए हम पूरे दाने को निकाल लिए हैं अनार की। इस तरह से आप भी अनार के दाने को निकालें और मुश्किल नहीं है ना अनार के दाने निकालना, बहुत आसान है ना। हम लोग सिर्फ इतने सी के लिए अनार खाते नहीं थे, जबकि अनार खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और दूसरी बात, अनार एक ऐसा फल है जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही पौष्टिक है। तो इस तरह से आप अनार के दाने को निकालें और खाएं। अनार की बहुत सारा रेसिपी भी बनती है। मेरे खुद के चैनल में दो तीन रेसिपी है अनार के, आप देख सकते हैं। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका जो लिंक है वो डाल दूंगी। नेक्स्ट जानेंगे सीताफल के जो अंदर के पोर्शन रहती है या फिर अंदर के जो भी मटेरियल्स रहते हैं वो कैसे निकालें। उसके लिए क्या करें, बीच से ये देखिए इस तरह से सीताफल को चाकू की सहायता से कट कर ले। उसके बाद में सीताफल के अंदर में एक देखिए रेशा रहती है जिससे वो मतलब कि फल लगती है, तो वो रेशे को या फिर वो पोर्शन को निकाल ले हाथ की सहायता से। उसके बाद में एक चम्मच ले, चम्मच के जो पीछे का पीछे का जो ये रहता है ना भाग, उसकी सहायता से देखिए इस तरह से आप निकाल ले, मतलब कि बहुत ही आसानी से निकल जाती है। आप चाहे तो कोई भी चम्मच ले सकते हैं, उससे भी निकाल सकते हैं। देखिए कितनी आसानी से हमारे जो सीताफल के अंदर का जो भी मटेरियल्स है वो निकल रही है। और फिर आप इसे तो खा सकते हैं, मतलब कि खाने में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। नहीं तो क्या होता है, सीताफल कैसा होता है कि एक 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 हम लोग वो छोटे छोटे जो रहता है ना उसे निकालते हैं और फिर खाते हैं, तो वो खाने में बहुत ही ज़्यादा आलस आती है। अगर आप इस तरह से सीताफल को निकाल के खाओगे तो आपको सीताफल ना सिर्फ टेस्टी लगेगी बल्कि आपको बहुत इंटरेस्टिंग भी लगेगी खाने में भी, और आपको बिल्कुल भी आलस नहीं आएगी खाने में। इस तरह से आप सीताफल को, सीताफल के जो अंदर का पोर्शन है उसे निकालें और इसे खाएं। आप चाहे तो ये जो सीताफल है ना हम लोग जो निकाले हैं उसमें थोड़ा सा चटपटा सा अगर बनाना है आपको तो क्या करें, हल्का सा मसाला डाल दे, मतलब कि नमक नमक, लाल मिर्च और कुछ चाट मसाला, इन सबको मिक्स करके इसके ऊपर में छिड़क दे और फिर आप खाएं। तो आप, मैं बता नहीं सकती कि उसका जो टेस्ट है वो कितना अच्छा आता है। इस तरह से आप सीताफल को भी निकाल के या फिर उसको भी इंटरेस्टिंग बना के आप खा सकते हैं। इस तरह से आप फलों को कटिंग करें, खाएं, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, सुरक्षित रहें और प्लीज़ फल को अवॉइड ना करें, इन्हें खाएं। इन्हें मतलब कि आप अगर हफ्ते में दो से तीन बार तो भी आप खा सकते हैं, या फिर अगर आपको रेगुलर खाना है तो आप रेगुलर भी ये फल जो है ना उसे खाएं। इससे बहुत अच्छा रहता है हमारे बॉडी, हमारे शरीर। इसी तरह से खाएं, इस तरह से फलों को कटिंग करें और इन्हें खाएं। और आपको अगर अनार की रेसिपी चाहिए तो नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दूंगी, आप देख सकते हैं। धन्यवाद।